नमस्कार साथियो चमतकारी समाधान में आप सभी का स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगी कि जो घर की महिलाएं हैं उन्हें सुभा उटकर क्या करना चाहिए जिससेगी माता लक्षमी की कृपा उन पर बनी रहे चलिए तो आज की वीडियो को आगे बढ़ाते हैं जो आपके घर में महिलाएं होती हैं चाहे वे आपकी माताजी हो या पत्नी हो उन्हें सुभा उटकर के अपने दोनों हाथों को जोड के जैसे दुआ मांगते हैं उस तरीके से जोडना है और अपने चेहरे के सामने रख कर के यह मंत्र जाप करना है ओम नमो भगवते वासुदेवाए इस मंत्र का जाप क्यारा बार करना है उसके बाद धर्ती मा को परणाम करना है फिर उसके बाद इसनान कारे से अपने नित्य कारे निवरित होकर और सीधा आपको अपने पूजा घर की तरफ या जहां आपने मं पानी भर कर रखें और उसके अंदर अशोक के पत्ते भी रखें फिर आपको भगवान के सामने अगर बत्ती करनी है धूब बत्ती करनी है और आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाए ग्यारा या 21 बार जाप करना है उसके बाद जब आपकी पूजा पूर्ण हो जाए ज जो आपने कलस में पानी भर कर रखा था वह सारे घर में थोड़ा थोड़ा छिड़क दें जिस घर में यह उपाय किया जाता है उस घर में माता लक्षमी की कृपा रहती है और वह घर खुशियों से भरा रहता है कभी भी घर की महिलाओ को देर तक नहीं सोना है जल्दी सीम क्रिपा बरसती है साथियों आसा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी मेरी इस वीडियो को लाइक करना सस्क्राइब करना शेर करना ना भूले